हेलो दोस्तों, तो आप सबको बता दूं कि आज मैं आपको बताने वाला हूं इंग्लैंड टीम के World Cup Squad के बारे में, क्योंकि इंग्लैंड ने अपने World Cup Squad में कुछ चेंज किए हैं जो कि कुछ इस प्रकार से उसका टीम बना है चेंज होने के बाद। गाइस आपको बता दूं कि जोस बटलर जो कि टीम के कैप्टन होंगे, साथ में मोइन अली और उसके एक फास्टर गेंदबाज गेस, गेस एटकिंसन से टीम में अभी भी रखा गया है, जॉनी बेयरस्टो होंगे और साथ में जो चेंज हुआ है वो है Harry Brook, क्योंकि Harry Brook को टीम में टीम 15 में नहीं देख करके सबको ताजुब हुआ था कि Harry Brook को टीम में क्यों नहीं रखा है, क्योंकि वो जिस तरह के फॉर्म में चल रहे हैं टेस्ट में या ओडीआई के फॉर्मेट में या टी ट्वेंटी में जिस तरह से वो बैटिंग करते हैं देखने लायक होता है Harry Brook का बैटिंग, और उसी की वजह से यह शायद टीम चेंज हुआ है और हैरी ब्रुक्स को टीम में लाया गया है। साथ में आपको बता दूं हैरी ब्रुक के साथ सेम कर, सैम कुरन जी को हम सब जानते हैं किस तरह के वो ऑलराउंडर है, टी ट्वेंटी में भी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया था ऑलराउंडिंग में। लिम लिविंगस्टन जो कि एक बहुत बड़े प्लेयर है, छक्के लंबे लंबे मारने के लिए जाने जाते हैं, हम सबको पता है। डेविड मलान को भी टीम में जगह दिया गया और आदिल रशीद जो कि लेग स्पिनर बॉल गेंदबाज है, बहुत ही अच्छी गेंदबाजी करते हैं। साथ में बता दूं जो रूट जो कि बहुत ही अच्छे बल्लेबाज है जो रूट, और बेन स्टोक्स जो कि अपना रिटायरमेंट से वापसी कर रहे हैं और जिसके वजह से हैरी ब्रुक को भी टीम से बाहर किया गया था, लेकिन अब हैरी ब्रुक्स को भी टीम में कर लिया गया और बेन स्टोक्स को भी टीम में रखा गया। रिस टोपली, रिस टोपली को भी टीम में जगह मिली और डेविड विली जो कि नए गेंद से स्विंग कराने के बाद और बल्लेबाजी भी बहुत अच्छे करते हैं, भले ये बेन स्टोक्स की तरह फेमस नहीं लेकिन ये भी लंबे लंबे छक्के मारने के लिए जाने जाते हैं। मार्क वुड भी एक बहुत ही तेज गेंदबाज है जो कि लखनऊ सुपर जायंट्स की तरफ से 145 155 के स्पीड से ये गेंद करते हैं, तो बहुत ही अच्छे इंग्लैंड टीम ने अपना टीम बनाया। गाइस आपको ये इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि यहाँ वर्ल्ड कप से जुड़े हर एक न्यूज़ अपडेट मिलेगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।